अनूप भाई बना रहे हैं किचन में हैंड फीडिंग। हैंड फीडिंग के लिए उन्होंने पहले पानी गर्म किया, गर्म पानी बॉयल वाटर करना है, फिर उसके साथ ए नाइनटीन यूज़ करते हैं। cockatiel के अलावा के लिए ये ए नाइनटीन यूज़ करते हैं। ए नाइनटीन बड़ा महंगा फॉर्मूला है, दो हज़ार रुपये का लगभग आठ सौ ग्राम आता है, ठीक है।
हाँ।
तो चलिए दोस्तों बैक कैमरा करके फटाफट की स्टाइल में मैं आपको अनूप भाई से बहुत सारे सवाल करवाता हूँ। जी जी अनूप भाई, आपने क्या किया इसमें?
पहले पानी गर्म किया मैंने, फिर बाद में एक कटोरी में ए नाइनटीन डाला।
हाँ ठीक है,
अपने हिसाब से थोड़ा उसमें पानी डालो, लिक्विड फॉर्म में जैसा आप ए नाइनटीन बनाना पड़ेगा।
हाँ। हम्म,
फिर बाद में उसको मेरा फ्री फ्लाई है बर्ड्स, मैं उसको हैंड फीड, हाँ एक वन टाइम हैंड फीड भी करवाता हूँ।
उसको आप दोगे,
सपोर्ट फीडिंग पे आ, वो खाते हैं वन टाइम, फिर बाद में शाम के टाइम उस उन लोगों को मैं हैंड, हाँ।
हैंड फीडिंग पे रखते हो आप, मतलब सपोर्ट फीड देना चालू रखते हो, ठीक है।
हाँ।
और ज़रूरत के हिसाब से अभी पानी मिला रहे हो आप, ठीक है ना।
हाँ।
ये कैसी, मतलब बहुत गाढ़ा रखते हो या पतला रखते हो?
नॉर्मली रखता हूँ, मीडियम रखता हूँ बहुत।
मीडियम रखते हो, मीडियम रखते हो, ठीक है। तो एक बर्ड को कितना देते हो अभी आप सपोर्ट फीड में?
अभी मैं वो दस एम एल चल जाता है मेरा।
दस एम एल, ठीक है।
हाँ।
तो अभी दोस्तों हम हैंड फीडिंग करवाते हुए भी आपको दिखाएंगे, ठीक है। दोस्तों Instagram पे आप फॉलो कर लीजिए, मैं जहां भी जाऊंगा तो उसका लाइव वीडियो आपको दे दूंगा ताकि आप लोगों को पता चले। देखिए ए नाइनटीन, ए नाइनटीन की प्राइस मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ए नाइनटीन की प्राइस आप देख लीजिए, एम आर पी जो है तेईस सौ पच्चीस रुपये का है, आठ सौ ग्राम। थोड़ा सा डिस्काउंट के साथ कुछ दो हज़ार या दो हज़ार एक सौ का ये मिलता है। तो आप बोलते हैं कि भाई ये हैंडटेम बर्ड वाले पैसा क्यों लेते हैं? अरे भाई ये फॉर्मूला ही इतना महंगा है, क्या करें इसमें। अगर मैं आपको मानूं तो एक सनकन कितने, एक डब्बे में कितने सन कन्यूर हो सकते हैं, छोटे से लेकर बड़ा?
दो हो सकते हैं ए नाइनटीन। हाँ।
दो, सिर्फ दो हो सकते हैं। सोचो दोस्तों, तो मतलब सन कन्यूर हजार रुपए का तो ए नाइनटीन खा जाएगा। मेहनत तो फिर अलग, टाइम से खिलाना अलग दोस्तों, टाइम अलग है।
टाइम देना, हाँ।
तो बाकी चीज, बाकी चीज़ें तो मैंने गिनी ही नहीं है। हज़ार रुपये का तो वो सिर्फ फॉर्मूला खा जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को महंगा लगता है लेकिन उसके पीछे बहुत मेहनत होती है। दूसरे भी मैंने हैंड फीडिंग के वीडियो बनाए हैं अलग-अलग ब्रीडर के साथ, वो जाके चेकआउट कर सकते हैं। हर एक की अपनी अपनी कुछ अलग-अलग मेथड होती है, कोई ज़्यादा परफेक्शन से बनाता है, कोई दोस्तों कम परफेक्शन से बनाता है। लेकिन cockatiel के लिए दोस्तों बहुत ध्यान रखना होता है अगर शुरुआती दौर में हैं आप तो। अब दोस्तों देखिए अनूप भाई जो है ट्रेनिंग देते हैं, ठीक है। अब देखिए ये बर्ड जो है ऑटोमेटिकली बाहर आएंगे, ठीक है। ये देखो बुला रहे हैं, तो देखिए इनकी तरफ आ गए। कैमरा जैसे ही मैंने बंद किया इतनी देर में ये आए। Sun Cheek Conure बड़े ही खूबसूरत लगते हैं दोस्तों, Sun Cheek conure.
संचित।
बड़े ही वाइब्रेंट कलर है। और दोस्तों अभी खास बात कि संचिक का प्राइस जो है भारत में कम हुआ है, बिकॉज इन्होंने ब्रीड थोड़ी सी की है, वरना इनकी ब्रीड करवाना बहुत ही मुश्किल था। साइज़ में ये नॉर्मल कन्योर जितने ही होते हैं, ठीक है। पिछले एपिसोड में दोस्तों हमने बहुत सारे इनके बर्ड दिखाए और बातें की, और इस घर के बारे में भी थोड़ी बहुत बातें की। चलिए अब हैंड फीडिंग करके आपको दिखाएंगे, है ना।
Take it away, take it all my heart. Take it away, take it all my life. How can we be, gonna be one? Take it away, take it all my heart.
बाहर निकाल के हैंड फीडिंग दे रहे हैं ताकि इनको एक नेचर में पता चले कि मुझे मेरे माँ बाप के पास आना है। अभी आप इनके माँ बाप हैं। ये कितने दिन के होंगे अनूप भाई?
ये एली फोर मंथ की है और ये दो महीने ढाई मंथ जैसे हो गए।
ओके, अच्छा। लूट लूट के दोस्तों खा रहे हैं, देखिए एक दूसरे से लूट रहे हैं। ये कहाँ चले गए, देखिए यहाँ वहाँ उड़ रहे हैं।
एली कम कम एली
ये दोस्तों जिगर हम नहीं कर सकते, ठीक है।
कम एली एली।
ये देखिए, ये ये कौन से वाला है, क्या नाम है इसका?
इसका नाम मैक्स है।
मैक्स आया दोस्तों, ये मेल है देखिए, और दो फीमेल है।
एली
देखो ये आया तो इसको इनाम देंगे, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपको करना है। ये जिगर दोस्तों हमारा नहीं हो सकता कि हम इतने महंगे बर्ड को बाहर छोड़ दें। अभी लगभग Sun Cheek Conure का प्राइस, ब्रीडिंग पेयर का प्राइस तीस पैंतीस हज़ार रुपये आज भी है।
एली कम
तो पंद्रह हज़ार रुपये के बर्ड को बाहर छोड़ देना इतना जिगर वाला काम है। तो अभी कैमरे पे जो बैठा है ना वो आ गया है और एली आई है और मेरे हाथ पे बैठी है।
एली एली
देखिए क्या खूबसूरत ये वीडियो बन रहा है दोस्तों, इतने अच्छे नेचर में, इतनी मज़े की चीज़, और ये मैक्स इनके पास है।
कम एली।
तो ये ऐसे आपको ट्रेनिंग देनी है, इनको ट्रीट्स दीजिए।
मैं नैरोबी, ये नैरोबी है
ये देखिए नेरो भी आ गई, ये नेरो भी नाम रखा है इन्होंने, ठीक है। अब देखो इनको अब हैंड फीडिंग दे रहे हैं, मतलब उनको लगा कि देखिए आपको बुलाने पर आप आए और मैं खाना मिला।
और उसको खाना मिला।
तो जब बड़े हो जाते तो आप क्या देते इनको?
वो सब मिक्सीड मिक्सीड स्प्राउट सब उसको भी मैं वन टाइम पे उसको स्प्राउट सब देता हूँ।
देते हो, अच्छा
शाम के टाइम उनको एक टाइम ही हैंड फीड करवाता हूँ।
ठीक है। और मतलब कि बाहर निकाल के ही खाना देते हो या नहीं, अंदर भी देते हो?
नहीं नहीं, वो अंदर भी देता हूँ। हाँ देता हूँ
अंदर भी देते हो, अच्छा ठीक है, ओके। तो बहुत खूबसूरत दोस्तों Sun Cheek Conure ट्रेन हो रहे हैं अभी।
उसको मैं आउटडोर।
और आप और कुछ सीटी वगैरह यूज़ करते हैं बहुत दूर?
हाँ है ना, मैं अभी भूल गया मैं उधर से लाने को।
अच्छा, तो वो पहचानते हो सीटी को, आवाज़ को?
मेरे घर। हाँ पह, हाँ पहचानते हैं।
तो दोस्तों ये जितने छोटे होंगे, देखिए मैं इसको बिठा लेता हूँ, ये देखिए मेरे पास आ गई है। दोस्तों ये जितनी छोटी उम्र अवस्था में कोई एक आवाज़ को पहचानने लगेंगे, वो आवाज़ आप अगर निकालेंगे तो हो सकता है।
मैं उधर पेड़ पेड़ पे बैठा तब भी आ जाएंगे।
चलिए चलिए इनको पेड़ पे बिठा के मैं अनूप भाई से कुछ सवाल करता हूँ। और ये नेचर में खुले में जो कह रहे हैं ना आजकल, मैं दोस्तों अब एक और कल्चर भारत में लाना चाहता हूँ कि भारत में फ्री फ्लाई कल्चर आ जाए, जिसकी वजह से कुछ लोगों को लगता है कि हम परिंदों को परिंदों को पिंजरे में कैद करते हैं, तो वो कल्चर अब धीरे धीरे हम ख़त्म करने की ओर बढ़ेंगे। फिर से कैमरे पे आ गया ये,
मैरो भी आ गई।
ठीक है, ये देखिए बहुत अच्छे। तो अब दोस्तों ये देखिए यहाँ वहाँ उड़ रहे हैं, कोई टेंशन नहीं है।
अरे
ये कल्चर बढ़ाना है हमें भारत में। अब चलिए अनूप जी से कुछ सवाल करते हैं। ये हैंड रहे हैं और हैंड फीडिंग खुले में दे रहे हैं, ठीक है। आपने अगर इनको ट्रेन किया हुआ होगा तो ये ऑटोमेटिकली मांग मांग के लेंगे। और दोस्तों बर्ड जब भूखा होगा वो खुद ब खुद खाना मांगेगा, खाना मांगे तब उसको खाना आपको ज़रूर देना है, ठीक है। बिना मांगे ज़बरदस्ती ओवर फीडिंग नहीं करवानी है, ठीक है। एक का रेड फैक्टर बहुत अच्छा है।
ये भी मैंने सूरत से लिया है।
अच्छा, सूरत से लिया आपने।
हाँ,
अभी हम और बर्ड्स को भी हैंड फीडिंग करवाएंगे।
वो सूरत में राजू भाई करके है, उससे मैंने लिया था।
हाँ, अच्छा
आपको उसके पास से सन कन्योर के बेबी भी मिल जाएंगे जितने चाहिए उतने, और सनचिक के भी मिल सकते हैं आपको।
अच्छा। तो दोस्तों देखिए राजू भाई कांटेक्ट हैं, वहाँ से ये बेबीज़ वगैरह मंगवाते हैं। तो आप किसी के पास से बेबीज़ लेके भी अनूप भाई को ट्रेनिंग के लिए प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन वो एटलीस्ट इस साइज़ में होना चाहिए, ठीक है। बिल्कुल छोटा बेबी लाकर आप दे देंगे तो नहीं चलेगा, क्योंकि उनके पास इतना टाइम नहीं है कि वो सिर्फ सबको हैंड फीडिंग ही करवाते रहें।
हाँ।
अब इस उम्र की अवस्था के बाद आप इसको ट्रेनिंग के लिए दे सकते हैं, एक टाइम का सपोर्ट फीडिंग हो तो। तो पहले आप हैंड फीडिंग सीख लीजिए, बड़ा कर लीजिए और ट्रेनिंग के लिए दे दीजिए, या किसी के पास हैंड फीडिंग करवा लीजिए।
पहले, हाँ पहले
और जब बिल्कुल सेल्फ फीड पे आने वाला हो तो, तो आप अनूप भाई को कांटेक्ट करके हैंड training के लिए प्रोवाइड कर सकते हैं।
तब मेरे को,
अफ्रीकन ग्रे का वीडियो मैं आपको ज़रूर कहूँगा कि जाके देखिए। भाई साहब ने अफ्रीकन ग्रे training किए थे और वो भाई साहब आके लेके भी गए और अभी वो खुश है अपने उससे।
हाँ खुश है। आ, वो घर पे उस पे निकलता है, लेकिन वो क्या है उसके घर के उधर कौवे ज़्यादा है ना, तो कभी कभी अटैक करता है, तो वो डर की वजह से वो नहीं निकालता है।
हम्म,
हाँ तो हाँ हाँ।
नहीं निकलता, अच्छा ठीक है। और अफ्रीकन ग्रे मुझे दोस्तों लोग पूछते हैं बोलने वाला तोता, दोस्तों सबसे अच्छा बोलने वाला तोता जो है वर्ल्ड में अफ्रीकन ग्रे है, ठीक है। तो अफ्रीकन ग्रे दो तरीके से हो सकता है, एक तो आप उसको फ्री फ्लाई करवा लीजिए अनूप भाई के पास, और उसके बाद बोलने वाला होगा तो, तो उसमें चार चांद लग जाएंगे, ठीक है। ये देखिए एक भाग गया और फिर आएगा थोड़ी देर में।
पहले।